आज के इस वीडियो में आप देखेंगे cupola furnace किस तरह से काम करता है। Cupola furnace का काम होता है पिग आयरन को कास्ट आयरन में चेंज करना या उसको मेल्ट करना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ट्रॉली है, ये नीचे की तरफ आ रहा है कन्वेयर सिस्टम से, और इस ट्रॉली के थ्रू हम कोल ऊपर भेजते हैं क्योंकि इसमें जो आपका cupola furnace होता है इसमें फीडिंग ऊपर से करते हैं तो कोल भी ऊपर से फीड करते हैं और जो कास्ट आयरन का स्क्रैप है, पिग आयरन है, उसकी भी ऊपर से फीडिंग करते हैं। और आपका जो एडिटिव होता है एज ए फ्लक्स यूज़ करते हैं लाइमस्टोन, उसको भी ऊपर से हम फीडिंग करते हैं। तो यदि इसके कंपोनेंट्स की यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ट्रॉली है, ट्रॉली में आपका कोल भरा जा रहा है और इस कोल को ऊपर से फीडिंग की जाएगी। यदि मैं कंपोनेंट्स की बात करूँ तो इस ये बेसिकली सिलेंड्रिकल शेप का होता है जिसको शेल बोलते हैं, और ये शेल भी स्टील का बना रहता है। स्टील के अंदर रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स लगे होते हैं जो कि आपका हीट बियर करने की कैपेसिटी को बढ़ाता है। रिफ्रैक्टरी ऐसा मटेरियल होता है जो कि आपका हाई टेम्परेचर को आसानी से बियर कर सकता है। नीचे लेग्स होते हैं, उस लेग्स पे आपका पूरा स्ट्रक्चर सपोर्टेड रहता है। ये आप देख सकते हैं अभी जो यहाँ पर लेबर है वो कोल को इसमें ट्रॉली में फिल कर रहे हैं और ये ऊपर कन्वेयर सिस्टम है, उसके थ्रू ऊपर की तरफ जाएगा। अभी कन्वेयर सिस्टम मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से एग्जैक्ट काम करता है। और इसमें फिर आप नीचे देखेंगे तो कास्ट आयरन का डोर है जहाँ से आपका कास्ट आयरन बाहर आता है मोल्टन फॉर्म में, और बेसिकली इसको फिर आप कास्टिंग में यूज़ करते हैं। जो आपका फाउंड्री है या जो मोल्टन बॉक्सेस होते हैं, फाउंड्री के जो बॉक्सेस होते हैं उनमें मोल्ड बनाया हुआ होता है, उस मोल्ड में इसको पोर किया जाता है जो मोल्टन मेटल या molten cast iron cupola furnace से बाहर आता है। ये आप पूरा cupola furnace का सेटअप देख सकते हैं। और ये आपका one two three diameter shell की डायमीटर होती है और करीब फोर टू फाइव टाइम्स इसकी लेंथ होती है डायमीटर की, मतलब डायमीटर एक से तीन मीटर होती है और एक और इसके चार से पाँच गुना इसकी लंबाई होती है। ये आप नीचे देख सकते हैं फर्नेस में एलपीजी गैस भी यूज़ कर रहे हैं और नीचे वुड को रखा जाता है। इसको रखने का लॉजिक ये होता है क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले बर्निंग की जाती है, है ना, और इस बर्निंग से क्या होता है, जो आप कोल फायरिंग कर रहे हैं ऊपर से जो कोल डाल रहे हैं उस कोल में आग लगाई जाती है, आग यहाँ से इनिशिएट की जाती है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कास्ट आयरन का डोर है और कास्ट आयरन यहाँ से नीचे बाहर आता है और उसको क्रूसिबल और लेडल की हेल्प से आप उस मोल्ड की तरफ ले जाते हैं जहाँ पे उसको पोर करना होता है। और आपका जो कास्ट आयरन है, और ये कास्ट आयरन का होल है और आपका स्लैग होल है, ये अपोजिट डायरेक्शन में रहते हैं। यहाँ पे मोलासिस रखा हुआ है, मोलासिस एज अ बाइंडर काम करता है आपका कास्टिंग में, जो आपका मोल्डिंग सैंड है, मोल्डिंग सैंड के लिए इसको यूज़ करते हैं एज अ बाइंडर। और आगे आप देखेंगे ये ब्लोअर लगा हुआ है, इस ब्लोअर से आप ट्यूअर्स में एयर सप्लाई करते हो, जिससे एयर अंदर जाता है और उस एयर की हेल्प से आपका कंबशन होता है। ये मैं ऊपर की तरफ जा रहा हूँ, जिसमें आपका फीडिंग किस तरह से की जाती है वो सारा सेटअप आपको दिखाने वाला हूँ। ये ब्लोअर और आप मोटर का सेटअप देख सकते हैं, जिससे आपका एयर अंदर एंट्री दी जा रही है। और इसमें यदि आप देखेंगे तो सबसे नीचे बेल होता है, बेल के ऊपर कंबशन जोन होता है। कंबशन जोन में जो आपका इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो जैसे आपका कार्बन है या फिर मैग्नीज है, तो ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ऑक्साइड बना लेता है, स्लैग बना लेता है, जिसको बाद में रिमूव कर दिया जाता है। और कंबशन जोन के बाद, कंबशन जोन के बाद आपका रिड्यूसिंग जोन होता है। ये मैं आपको ऊपर का सेटअप दिखा रहा हूँ किस तरह से यहाँ ये जिससे स्मोक निकल रहा है, यहाँ पे इस में फीडिंग करते हैं बेसिकली कोल की और जो पिग आयरन रहता है उसकी। ये ऊपर कन्वेयर सिस्टम का सेटअप लगा हुआ है, जिससे आप कोल नीचे से ऊपर लाते हैं और फीडिंग करते हैं। स्क्रैप है वो नीचे से ऊपर लाते हैं, उसकी फीडिंग करते हैं, और जो स्लैग होता है लाइम स्टोन उसकी फीडिंग करते हैं। तो यहाँ पे एक सिंपल सेटअप लगा हुआ है। ये मोटर है, मोटर से यहाँ पे गियर बॉक्स में पावर ट्रांसमिशन किया जा रहा है और इस गियर बॉक्स से आप देखेंगे आगे पावर का ट्रांसमिशन हो रहा है। और फिर ये जो वायर लगा हुआ है, इस वायर से यहाँ पे पुली है बड़ा सा, और इससे जो वायर है वो ऊपर से ऊपर नीचे की तरफ होता है, जिससे आपका कोल ये यहाँ इस पर्टिकुलर जगह पर आप फीडिंग करते हैं। और ये आपका जो ऊपर वाला हिस्सा है ये कहलाता है आपका स्पार्क अरेस्टर। और ये बेसिकली क्या करता है, इसमें जो गैस रिलीज होती है एटमॉस्फेयर में, उसमें कुछ ऐसे हार्मफुल चीज़ें होती हैं, उन हार्मफुल चीज़ों को ये यहीं पे रोक के रखता है, होल्ड करके रखता है। मैंने आपको बता रहा था बेल, बेल के ऊपर आपका ऑक्सीडाइजिंग जोन होता है, जिसको कंबशन जोन बोलते हैं, उसके ऊपर रिड्यूसिंग जोन होता है। और रिड्यूसिंग जोन में कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन से रिएक्शन करके कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है। और इस जोन में थोड़ा टेम्परेचर कम होता है और करीब 1200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहता है। और इसके बाद आता है मेल्टिंग जोन, जिसमें आपका मेल्ट होता है। ये आप देख रहे हैं पिग आयरन यहाँ पे पड़ा हुआ है, फ्रेश पिग आयरन है, जिसको आप ये जो स्क्रैप है, कास्ट आयरन का स्क्रैप है, उसके साथ इसको डालते हैं। बेसिकली 50% ये पिग आयरन डालते हैं और 50% जो कास्ट आयरन का स्क्रैप है, ये मैं आपको दिखाता हूँ अभी। ये कास्ट आयरन का स्क्रैप पड़ा हुआ है, इस कास्ट आयरन के स्क्रैप को डालते हैं और इसके साथ लाइमस्टोन भी डालते हैं। बेसिकली ये लेयर की फॉर्म में डाला जाता है। पहले कोल डाला, कोल के बाद आपने ये स्क्रैप डाला, स्क्रैप के बाद आपने लाइमस्टोन डालते हैं, जो कि एज ए स्लैग का काम करता है, जो एज ए फ्लक्स का काम करता है। फ्लक्स बाद में स्लैग में चेंज हो जाता है और उसको रिमूव किया जाता है। So this is it, thank you for watching, please do subscribe my channel.